नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज हम देखेंगे भारत की आकृति, विस्तार एवं सीमाएँ। भारत की आकृति आकृति की बात की जाए, भारत की आकृति चतुष्कोणीय है। जैसा कि आप मानचित्र में देख रहे हैं, चतुष्कोण की आकृति का भारत का मानचित्र है। भारत के क्षेत्रफल की बात की जाए तो बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर इसका कुल क्षेत्रफल है भारत का। भारत के विस्तार की बात की जाए, उसकी लंबाई उत्तर से दक्षिण लंबाई है भारत की तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर उत्तर से दक्षिण की ओर, एवं पूर्व से पश्चिम की ओर देखा जाए तो दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो इस तरह इसका विस्तार है उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम। भारत की अवस्थिति की बात की जाए तो भारत भूमध्य रेखा से उत्तर में स्थित है, जो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा हमारी भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा जिसको कहा जाता है, उसके उत्तर में अवस्थित है पूरी तरह से। तो उत्तर में यह आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांशों तथा अगर देशांतरीय विस्तार की बात की जाए तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से लगाकर सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतरों के मध्य स्थित है। तो ये भारत की अवस्थिति है, लोकेशन, भौगोलिक अवस्थिति जिसको कहा जाएगा कि कितने डिग्री अक्षांश और देशांतरों के मध्य स्थित है। तो ये साम, आपके सामने दिख रहा है कि भूमध्य रेखा से उत्तर में आठ डिग्री चार मिनट से लगाकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तथा अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। कर्क रेखा इसके मध्य में गुजरती है, भारत के बिल्कुल बीच में कर्क रेखा गुजरती है। साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा भारत की प्रामाणिक मध्याह्न रेखा है। बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर है, वो भारत की प्रामाणिक मध्याह्न रेखा कहा जाता है इसको, क्योंकि इसी से भारत में समय का निर्धारण होता है। ये इलाहाबाद से होकर गुजरती है, इसी से भारत का, संपूर्ण भारत का समय निर्धारित होता है। तो ये साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर है, इसको आपको याद रखना है, बहुत बार इसका प्रश्न आता है एग्जाम में। सीमाओं की बात की जाए, स्थलीय सीमा पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर स्थलीय सीमा है तथा मुख्य स्थल की समुद्री सीमा छह हज़ार एक सौ किलोमीटर लंबी है। अंडमान, निकोबार एवं लक्षद्वीपों सहित भारत की समुद्री सीमा की कुल लंबाई अगर देखी जाए तो सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर है। तो इस तरह ये स्थलीय सीमा हुई, समुद्री सीमा हुई भारत की।
भारत की जो सीमाएँ हमारे पड़ोसी देश हैं, उनसे लगी हुई है। तो किन किन देशों से लगी हुई है, उनकी लंबाई कितनी है, ये भी देखेंगे। तो भारत की स्थलीय सीमाएँ बांग्लादेश से चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर लगी हुई है। चीन के साथ भारत की सीमा है तीन हज़ार नौ सौ सत्तर किलोमीटर। पाकिस्तान से भारत की सीमा लगी हुई है तीन हज़ार तीन सौ दस किलोमीटर। नेपाल से एक हज़ार सात सौ बावन किलोमीटर। म्यांमार से हैं एक हज़ार चार सौ अट्ठावन किलोमीटर। भूटान से भारत की सीमा जुड़ी है पाँच पाँच सौ सत्तासी किलोमीटर एवं अफ़गानिस्तान से अस्सी किलोमीटर की सीमा भारत से लगती है उसकी। तो इस तरह भारत की ये पड़ोसी देश हैं, बांग्लादेश है, चीन है, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफ़गानिस्तान, ये सब भारत के साथ सीमाएँ उसकी जुड़ी हुई है। अब उन सीमाओं के नाम भी हैं कुछ देशों में, जैसे भारत और चीन के मध्य की सीमा को मैकमोहन रेखा कहा जाता है और भारत पाकिस्तान के मध्य की सीमा को रेड क्लिफ रेखा कहा जाता है। क्षेत्रफल जो हमने पहले देखा था बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ये विश्व के कुल क्षेत्रफल का लगभग दो दशमलव चार प्रतिशत है और विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से। भारत विश्व का क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां सबसे बड़ा देश है। अगर बात विश्व में सातवां सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से देश है। अगर जनसंख्या की दृष्टि से बात की जाए तो सन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या 121.02 करोड़ थी, जो कि विश्व की जनसंख्या का 17.5 प्रतिशत भाग था। और विश्व में अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो भारत का दूसरा स्थान, चीन के बाद भारत का दूसरा स्थान है जनसंख्या की दृष्टि से। अब भारत में क्षेत्रफल और जनसंख्या की बहुत विशालता है, जिस कारण भारत में विभिन्नता भी मिलती है। किंतु इन विभिन्नताओं के साथ भारत में एकता भी मौजूद है। तो आपको ये भारत का मानचित्र दिख रहा है, उस मानचित्र का आपको देखना है, उसमें अलग-अलग राज्य प्रदर्शित हैं, उन राज्यों को देखना है, उनकी राजधानियों को देखना आपको, केंद्र शासित प्रदेश हैं उनको देखना और उनकी राजधानियों को देखना। तो ये सामान्य परिचय था भारत का, एक सामान्य जानकारी आपको होनी चाहिए। भारत का भूगोल का अध्ययन कर रहे हैं तो इसके बारे में आपको अध्ययन करना है। तो इस तरह अभी देखा हमने भारत की आकृति, विस्तार और सीमाएँ।
तो आप निरंतर अध्ययन करते रहिए, निरंतर इन चीज़ों को दोहराते रहिए। Thank you. अगले वीडियो में आगे का अध्ययन करेंगे हम। Thank you.